Okay, so welcome all to today's class. Today's class is about, let's say, एक एक नया सेशन हम लोग लेंगे, एक नया वीडियो, एक नया बढ़िया वीडियो के साथ मैं आया हूँ। My name is Ajinkya Solunke and let's say I am chemistry, physics, biology, maths and social science educator. मैं ये इतने सारे सब्जेक्ट्स पढ़ा देता हूँ। प्लस Unacademy के ऊपर uh, हर एक एग्जाम के लिए, जितनी भी एग्जाम्स है, मेजॉरिटी ऑफ द एग्जाम्स के लिए प्रिपरेटरी हमारे पास कोर्सेस हैं, आप प्रिपरेशन करवा सकते हैं, भले ही वो नीट हो, जेई हो, सिक्स टू टेन तक हो, इलेवन ट्वेल्थ हो, लेट्स से फिर तो एम पी एस सी हो, यू पी एस सी हो, इट डजेंट मैटर। हमारे पास ऑलमोस्ट हर एक चीज़ के लिए कोर्सेस हैं फॉर योर एग्जाम प्रिपरेशन। जल्द से जल्द Unacademy को ज्वाइन करें ताकि आपका जो प्रिपरेशन है वो प्रॉपर तरीके से हो सके, right. So do join Unacademy. आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप हमारे वेबसाइट पे से भी ज्वाइन कर सकते हैं फॉर द वेरियस कोर्सेज जो भी आप एग्जाम दे रहे हैं उसके लिए। So let us start with our session. आज का शुरू करने के पहले video like, channel subscribe, bell icon जरूर दबाएं। वीडियो लाइक करना है, चैनल सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन जरूर दबाना है। चलिए सेशन शुरू करते हैं। बिकॉज उसमें से बहुत सारे रेज ऑफ लाइट निकल रही हैं और एक दूसरे को कैंसिल कर रही हैं, उसका जो इफेक्ट है। तो बिकॉज ऑफ दैट हमारे को जो ये मिलता है, क्या बोल सकते हैं, uh, जो इसमें से रेज हैं वो ट्विंकलिंग नहीं होगी सन का, फिर प्लैनेट्स का भी सेम कंडीशन। मतलब इन शॉर्ट हम लोग कंडीशंस बना सकते हैं कि कौन चमकेगा फिर कौन ट्विंकल करेगा। Can we have some conditions for this? बोलो, पहला condition, whatever the object you are talking about, it should be distant. The object should be very distant, जिसके भी बारे में बात कर। कोई सेकंड कंडीशन है apart from being distant? Yes, मतलब it should be let's say light source होना चाहिए उसके ऊपर, लाइट सोर्स, लाइट खुद का होना चाहिए उसका। मतलब जैसे कि कोई पत्थर सपोज ले लो तुम, दूर कोई पत्थर है उसका थोड़ी दिखेगा। तो main condition is it should be distant and it should act as, it should act as point source, it should act as point source and light should be enough. Light कैसा चाहिए? इनफ चाहिए। एक टेबल बनाते हैं, ठीक है, विद दिस डिस्कशन थोड़ा सा एक टेबल बनाते हैं हम लोग। तुम बताओ, डिस्टेंट स्टार लो, डिस्टेंट स्टार मतलब दूर का स्टार। uh, दूसरा लेते हैं क्लोज स्टार, मतलब एकदम अपने अर्थ के पास वाला कोई तो भी स्टार। थर्ड सन को लेते हैं। फोर्थ uh, दूर का प्लैनेट लेते हैं, डिस्टेंट प्लैनेट, और एक पास का प्लैनेट लेते हैं, near planet. We just want to know इसमें से कौन कौन ट्विंकलिंग करेगा।
डिस्टेंट स्टार करेगा क्या लगता है? डिस्टेंट स्टार वो तो अपने बुक में है ना, दूर के स्टार तो करते ही हैं, दूर के स्टार कर लेंगे, agreed. What about close star, जो अपने एकदम पास में है, अगर अर्थ के एकदम पास में होता तो कर लेते। अर्थ के पास वाला करेगा क्या? नहीं। अर्थ के पास वाला स्टार क्यों करेगा? क्योंकि उसके पास मल्टीपल उससे लाइट आ रही है ना, पॉइंट सोर्स के ऐसा काम नहीं करता हो, ऑब्वियसली नॉट। सन, सन करेगा? जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शन में जल्दी से लिखो भाई, so that we can clear the subject. बहुत सिंपल टॉपिक है। नो। डिस्टेंट प्लैनेट, दूर का प्लैनेट, <laughs> दूर का प्लैनेट करो या ना करो मैटर नहीं करता है, दूर के प्लैनेट का प्रकाश ही अपने तक नहीं पहुंचेगा, वो जाने दो, मैटर ही नहीं करता है। क्यों? क्योंकि दूर का प्लैनेट है ना, खुद का लाइट कहाँ है उसके पास। अब ये दूर का स्टार का प्रकाश तुम्हारे तरफ क्यों पहुंचता है? क्योंकि उसकी खुद का प्रकाश है, वो खुद का लाइट है, अपने तक पहुंचता। डिस्टेंट प्लैनेट एक तो उसका खुद का लाइट नहीं है और ऊपर से दूर से चमक रहा है, कहाँ अपने तक लाइट ही नहीं पहुंचेगी उसकी। And what about near planet? Near planet का भी इशू वही है, एक पॉइंट के जैसा काम नहीं कर सकता वो। सो खाली डिस्टेंट स्टार मतलब लाइट देता है, राइट। ट्विंकलिंग खाली एक ही इसमें होती है। तो with that information let us have some doubt session. Okay, चलिए। So, uh, let us talk about something new now. Atmospheric क्या देखेंगे अभी? सपोज uh, उसका और एक इफेक्ट देखेंगे। सबसे पहला एक रिवाइज कर लेते हैं, हमने अभी तक क्या देखा। हमने एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन देखा, उसका एग्जाम्पल देखा, एप्लीकेशन जिसको हम लोग बोलते हैं ट्विंकलिंग इफेक्ट। अब ट्विंकलिंग इफेक्ट के अलावा अ, अभी एक और एक इफेक्ट है कि जो हमको पढ़ना है और उसका नाम क्या है? Early sunrise delayed sunset. Okay, तो एक समझ के लेते हैं क्या बोल रहे वो। अर्ली सनराइज डिलेड सनसेट, इसका क्या मतलब है? मतलब सनराइज होने के पहले दिखना शुरू करता है, सनराइज करने के पहले दिखना शुरू करता है और सनसेट होने के बाद भी दिखता है। मतलब उगने के पहले दिखता है और डूबने के बाद भी दिखता है, ऐसा बोल रहे हो। तो let us try to understand क्या मीनिंग है इसका। तो देखो, ये अर्थ है, ये तुम हो, ये तुम्हारी नजर है, नजर को क्या बोलते हैं? मतलब like the line of vision, it is called as horizon. इसको क्या बोलते हैं? होराइजन बोलते हैं। तो horizon is basically the line of sight, जहां पे तुमको दिखता है। मतलब इसके नीचे का तुमको नहीं दिखेगा, ये क्षितिज है, मतलब इसके नीचे का तुमको पार्ट नहीं दिखता है तुम्हारी आंखों को। तो ये तुम्हारी आंखों से लाइन निकल रही है, इसके ऊपर आया तो ही कुछ दिखेगा, नहीं तो नहीं दिखेगा। अब मान लो सूरज उग रहा है, मतलब राइज हो रहा है, तो सूरज फिलहाल यहां पर है। सूरज कहाँ है? यहां पर, फिलहाल यहां पर है। उसको थोड़ा सा ऊपर ले लेते हैं, ये वाला। अब टेक्निकली सूरज तुमको दिखना नहीं चाहिए, टेक्निकली तुमको सूरज क्या होना चाहिए? दिखना नहीं चाहिए। फिर दिखता क्यों है इतना जल्दी? तो वो होता है एटमॉस्फेयर की वजह से। अब वो कैसे? देखो, इसमें से रे ऑफ लाइट निकलती है, किसमें से? तुम्हारे सूरज में से। वो एकदम सीधे जाने वाली रहती है। कैसा? एकदम सीधा जाने वाली रहती है, वो एकदम सीधा जाने वाली रहती है वो ऐसा। लेकिन बीच में किसको टकराती है वो? एटमॉस्फेयर को टकराती है। और एटमॉस्फेयर उसी प्रकाश को क्या करता है? यहाँ पर बेंड कर देता है, रिफ्रैक्ट कर देता है। और रिफ्रैक्ट करने के बाद आपकी आंखों में चला जाता है फिर वो। मतलब इन शॉर्ट, अगर एटमॉस्फेयर ना होता तो प्रकाश कैसे जाता? सीधा जाता लाइट, तुमको दिखता ही नहीं। लेकिन ये तुमको दिखना शुरू हो गया, होराइजन के पहले भी तुमको दिखना शुरू हो गया। क्यों? क्योंकि एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर तुमको दिखा रहा है। तो ऐसे लगता है जब तुम्हारी आंखें इसको कनेक्ट करती हैं, जब आंखें तुम्हारी कनेक्ट करती हैं तो ऐसे लगता है कि भाई सूरज यहां पर है। टेक्निकली वो वहां पे नहीं है, वो स्टार के जैसा कंडीशन हो रहा है, मतलब it's not there, you feel it is there. तो ये कितना टाइम रहता है, ये कितने टाइम पहले शुरू होता है? तो दैट इज टू मिनट्स। दो मिनट पहले दिखना शुरू कर जाता है तुमको। मतलब सूरज नीचे है, लेकिन वो क्या हो रहा है, एटमॉस्फेयर तुमको दिखा रहा है कि वो सूरज आपको होराइजन के ऊपर। एंड जब आप आपकी आंखें उसको कनेक्ट करती है तो आपको ऐसा लगता है कि सूरज यहाँ पर है। ये फॉल्स पोजीशन है, दिस इज एपरेंट पोजीशन, और ये ये ट्रू पोजीशन उसकी एक्चुअल। तो ये सुबह का हो गया, ये सनराइज का हो गया। सनसेट का भी वही नाटक है, सनसेट का भी क्या है, वही नाटक है। कैसे? देखो, ये तुम, ये तुम्हारा होराइजन, सूरज ऊपर से आ रहा है, सूरज ऊपर से नीचे आ रहा है। अब प्रॉब्लम क्या है, जब वो नीचे जाएगा, नीचे जाएगा, अभी तो फिलहाल तो तुमको दिख ही रहा है, कोई इशू नहीं है, लेकिन जब वो ऊपर से नीचे गया, यहां पर गया, डूबने के बाद भी, डूबने के बाद भी तुम्हारे सामने एक एटमॉस्फेयर का लेयर है, करेक्ट?
तो डूबने के बाद भी जब इसकी रे ऐसी निकलती है सीधा, तो क्या होगी, टकराएगी और तुम्हारी आंखों में फिर से जाएगी, बेंडिंग। मतलब वो डूब चुका है फिर भी तुमको दिख रहा है। ऐसा कितनी देर होता है? दो मिनट। अब तुम बताओ, सुबह के दो मिनट, शाम के दो मिनट, टोटल कितना मिनट तुमको एक्स्ट्रा सूरज दिखता है? एक्स्ट्रा सूरज दो मिनट एंड दो मिनट, टोटल चार मिनट। सुबह का दो, शाम का दो, चार मिनट कंप्लीट। तो चार मिनट कंप्लीट तुमको एक्स्ट्रा दिखता है सूरज, and that is due to what? Atmospheric refraction. Atmospheric refraction की वजह से। So let me ask about this. फिर कैसा उस पैराग्राफ को we can ignore, ये वाला एडवांस सनराइज डिलेड सनसेट वाला। ओके, इसको अंडरलाइन कर लो, दो मिनट एंड दो मिनट, इसको यहाँ पे एरो करके लिखना, टोटल फोर मिनट्स। समटाइम्स ये भी क्वेश्चन आ सकता है तुमको एमसीक्यू में, टोटल कितना मिनट एक्स्ट्रा दिखता है सूरज तुमको, फोर मिनट्स। हाँ, ये इसको एक अंडरलाइन कर लो। अभी तुमको मैंने सनराइज और सनसेट के बारे में बताया ना, तो एग्जाम में क्वेश्चन क्या आता है कि सूरज थोड़ा फ्लैट हो जाता है ना सनराइज सनसेट के वक्त, एकदम पतला दिखता है। हाँ, तो वो क्यों दिखता है? वो भी इसी की वजह से, सेम सेम रीजन, रिफ्रैक्शन। लेकिन कैसा है ना, उसका सेपरेट टॉपिक ना होने की वजह से बच्चों को पता नहीं चलता है कि भाई उसका आंसर क्या है। इसको अंडरलाइन करो, स्टार करो, ये उसी के बारे में बात कर रहे हैं। सन सन की जो डिस्क है वो फ्लैट दिखती है, तो वो इसी की वजह से, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। चलिए अंडरलाइन आई होप आपने कर लिया होगा, very important from from the point of view of your exam. We can go with scattering now. Scattering की बात करते हैं। अच्छा, एक सिंपल क्वेश्चन तुम्हारे लिए, अगर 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 यहां से एक नदी जा रही है, ठीक है, नदी जा रही है, और यहां पर एक ऐसा बहुत बड़ा पत्थर है सपोज बोलता है, तो horizon is basically the line of sight, जहां पे तुमको दिखता है, मतलब इसके नीचे का तुमको नहीं दिखेगा, ये क्षितिज है, मतलब इसके नीचे का तुमको पार्ट नहीं दिखता है तुम्हारी आंखों को, तो ये तुम्हारी आंखों से लाइन निकल रही है, इसके ऊपर आया तो ही कुछ दिखेगा, नहीं तो नहीं दिखेगा। अब मान लो सूरज उग रहा है, मतलब राइज हो रहा है, तो सूरज फिलहाल यहां पर है, सूरज कहाँ है यहाँ पर, फिलहाल यहाँ पर है, उसको थोड़ा सा ऊपर ले लेते हैं।
ये वाला। अब टेक्निकली सूरज तुमको दिखना नहीं चाहिए, टेक्निकली तुमको सूरज क्या होना चाहिए, दिखना नहीं चाहिए। फिर दिखता क्यों है इतना जल्दी? तो वो होता है एटमॉस्फेयर की वजह से। अब वो कैसे, देखो इसमें से रे ऑफ लाइट निकलती है, किसमें से? तुम्हारे सूरज में से। वो एकदम सीधे जाने वाली रहती है। कैसा? एकदम सीधा जाने वाली रहती है वो, एकदम सीधा जाने वाली रहती है वो ऐसा। लेकिन बीच में किसको टकराती है वो? एटमॉस्फेयर को टकराती है। और एटमॉस्फेयर उसी प्रकाश को क्या करता है, यहाँ पर बेंड कर देता है, रिफ्रैक्ट कर देता है। और रिफ्रैक्ट करने के बाद आपकी आंखों में चला जाता है फिर वो। मतलब इन शॉर्ट, अगर एटमॉस्फेयर ना होता तो प्रकाश कैसे जाता, सीधा जाता लाइट, तुमको दिखता ही नहीं। लेकिन ये तुमको दिखना शुरू हो गया, होराइजन के पहले भी तुमको दिखना शुरू हो गया। क्यों? क्योंकि एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर तुमको दिखा रहा है। तो ऐसे लगता है जब तुम्हारी आंखें इसको कनेक्ट करती हैं, जब आंखें तुम्हारी कनेक्ट करती हैं तो ऐसे लगता है कि भाई सूरज यहां पर है। टेक्निकली वो वहां पे नहीं है, वो स्टार के जैसा कंडीशन हो रहा है, मतलब it's not there, you feel it is there. तो ये कितना टाइम रहता है, ये कितने टाइम पहले शुरू होता है? तो दैट इज टू मिनट्स। दो मिनट पहले दिखना शुरू कर जाता है तुमको। मतलब सूरज नीचे है लेकिन वो क्या हो रहा है, एटमॉस्फेयर तुमको दिखा रहा है कि वो सूरज आपको होराइजन के ऊपर। एंड जब आप आपकी आंखें उसको कनेक्ट करती है तो आपको ऐसा लगता है कि सूरज यहाँ पर है। ये फॉल्स पोजीशन है, दिस इज एपरेंट पोजीशन, और ये, ये ट्रू पोजीशन उसकी एक्चुअल। तो ये सुबह का हो गया, ये सनराइज का हो गया। सनसेट का भी वही नाटक है, सनसेट का भी क्या है, वही नाटक है। कैसे? देखो, ये तुम, ये तुम्हारा होराइजन, सूरज ऊपर से आ रहा है, सूरज ऊपर से नीचे आ रहा है। अब प्रॉब्लम क्या है, जब वो नीचे जाएगा, नीचे जाएगा, अभी तो फिलहाल तो तुमको दिख ही रहा है, कोई इशू नहीं है, लेकिन जब वो ऊपर से नीचे गया, यहां पर गया, डूबने के बाद भी, डूबने के बाद भी तुम्हारे सामने एक एटमॉस्फेयर का लेयर है, करेक्ट? तो डूबने के बाद भी जब इसकी रे ऐसी निकलती है सीधा, तो क्या होगी, टकराएगी और तुम्हारी आंखों में फिर से जाएगी, बेंडिंग। मतलब वो डूब चुका है फिर भी तुमको दिख रहा है। ऐसा कितनी देर होता है? दो मिनट। अब तुम बताओ, सुबह के दो मिनट, शाम के दो मिनट, टोटल कितना मिनट तुमको एक्स्ट्रा सूरज दिखता है? एक्स्ट्रा सूरज दो मिनट एंड दो मिनट, टोटल चार मिनट। सुबह का दो, शाम का दो, चार मिनट कंप्लीट। तो चार मिनट कंप्लीट तुमको एक्स्ट्रा दिखता है सूरज, and that is due to what? Atmospheric refraction. Atmospheric refraction की वजह से। So let me ask about this.
फिर कैसा उस पैराग्राफ को भी इग्नोर, ये वाला एडवांस सनराइज डिलेड सनसेट वाला। ओके, इसको अंडरलाइन कर लो, दो मिनट एंड दो मिनट, इसको यहाँ पे एरो करके लिखना, टोटल फोर मिनट्स। समटाइम्स ये भी क्वेश्चन आ सकता है तुमको एमसीक्यू में, टोटल कितना मिनट एक्स्ट्रा दिखता है सूरज तुमको, फोर मिनट्स। हाँ, ये इसको एक अंडरलाइन कर लो। अभी तुमको मैंने सनराइज और सनसेट के बारे में बताया ना, तो एग्जाम में क्वेश्चन क्या आता है कि सूरज थोड़ा फ्लैट हो जाता है ना सनराइज सनसेट के वक्त, एकदम पतला दिखता है। हाँ, तो वो क्यों दिखता है? वो भी इसी की वजह से, सेम सेम रीजन, रिफ्रैक्शन। लेकिन कैसा है ना, उसका सेपरेट टॉपिक ना होने की वजह से बच्चों को पता नहीं चलता है कि भाई उसका आंसर क्या है। इसको अंडरलाइन करो, स्टार करो, ये उसी के बारे में बात कर रहे हैं। सन सन की जो डिस्क है वो फ्लैट दिखती है, तो वो इसी की वजह से, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। चलिए अंडरलाइन आई होप आपने कर लिया होगा, very important from from the point of view of your exam. We can go with scattering now. Scattering की बात करते हैं। अच्छा, एक सिंपल क्वेश्चन तुम्हारे लिए, अगर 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 यहां से एक नदी जा रही है, ठीक है, नदी जा रही है, और यहां पर एक ऐसा बहुत बड़ा पत्थर है सपोज सामने, रिवर के साथ क्या होगा बता सकते हो? यहां जब उसको टच करेगी तो क्या होगा? Simple question, it will help you to understand the phenomenon, but you have to get connect, let's say you have to stay connected with the topic. आपको आंसर करना पड़ेगा तभी जाके आपको एक एक पॉइंट क्लियर होगा। जब नदी आ रही है, बीच में बहुत बड़ा पत्थर है, तो क्या होगा? यस, uh, एक तो पाथ चेंज कर सकता है, लेकिन हमको ज्यादा इंटरेस्ट किसमें है? uh, दो पार्ट्स में जो डिवाइड हो जाता है वो, मतलब बेसिकली नदी के दो पार्ट्स हो जाएंगे, एक उधर जाएगी एक इधर जाएगी, correct? Now another question for you, अगर अगर सेम नदी है लेकिन पत्थर छोटा है, आई होप आपको दिख रहा होगा मैंने एकदम छोटा बनाया है, अब बताओ अब क्या होगा? उसके ऊपर से चली जाएगी, मतलब कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, राइट? नो इफेक्ट।
मतलब हम लोग ऐसा बोल सकते हैं इफेक्ट डिपेंड करता है साइज के ऊपर। इफेक्ट किसके ऊपर डिपेंड करेगा? साइज के ऊपर। मतलब बीच में क्या है उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि पाथ चेंज होगा या फिर डिवाइड होगा कि नहीं ऑफ द रिवर, साइज के ऊपर डिपेंड करता है। Now let us apply the same logic for our atmosphere. Atmosphere के लिए अप्लाई करता है। तुम बताओ, अगर हमारे पास हमारा लाइट किस कलर से बना हुआ है, मतलब लाइक uh, सात रंग है अलग अलग, विबजॉर, इन रंगों से बना हुआ है, राइट? एंड इसी को हम लोग व्हाइट लाइट बोलते हैं। अब तुम बताओ, अगर ये सभी आ गए, सभी आ गए, सबका एक चल रहा है, uh, मैं ऐसा बोल सकता हूं कि अगर बीच में पार्टिकल आ गया एटमॉस्फेयर का, एटमॉस्फेयर का कोई बीच में पार्टिकल आ गया, तो इसमें से कुछ लोग अपना रास्ता बदलेंगे और कुछ लोगों को कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। Can I say like this? Some will be affected and some will not be. The reason being क्योंकि पार्टिकल के साइज किसको लेट से लेट से मतलब चेंज करवाता है या फिर उसमें का उसका डायरेक्शन चेंज करवाता है, वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा? साइज ऑफ द पार्टिकल के ऊपर। मतलब मान लो सपोज रेड आ गया, हो सकता है कि वो पार्टिकल की साइज इतनी छोटी हो कि वो रेड को कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा, रेड सीधा जा रहा है, कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा उसको। हो सकता है कि एकदम जो वायलेट कलर का है ये वाला, अब ये पार्टिकल की साइज अच्छी खासी हो और वो वायलेट कलर को डिवाइड कर रहा हो, करेक्ट? मतलब अपना जो व्हाइट लाइट है इसके अंदर डिवाइडेशन हो रहा है कलर्स का, डिस्पर्शन नहीं हो रहा। मैं क्या बोल रहा हूँ, डिवाइड हो रहा है, आपका जो लाइट है वो डिवाइड हो रहा है। तो डिवाइड कौन होगा? साइज के ऊपर डिपेंड करता है। पार्टिकल के साइज के ऊपर क्या करता है, डिपेंड करेगा कि कौन सी लाइट डिवाइड हो रही है। तो मान लो सपोज एक आधा लाइट डिवाइड हो भी रहा है, सपोज पर्पल, पर्पल या ऐसा डिवाइड हो गया, आगे जाके फिर से डिवाइड होगा, ये भी डिवाइड होगा, and it will keep on going, मतलब ये चलता रहेगा सिलसिला, डिवाइड होते रहेंगे ये लोग। ओके, तो मैं ऐसा बोल सकता हूं सब तरफ, सब तरफ एक ही प्रकाश बचेगा और वो कौन सा होगा? वॉयलेट। एग्रीड? क्योंकि सब तरफ यही डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है ना, सब तरफ यही कलर डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, तो obviously the colour that is going to remain is violet. सही है ना? Apply the same logic for our sky. अपने स्काई का कलर क्या है? Blue, right? स्काई का कलर क्या है? ब्लू। अब तुम बताओ इन सातों में से, इन सातों में से कौन सा कलर है कि जो अफेक्ट हो रहा है, जिसकी वजह से अपना स्काई ब्लू कलर का है? मतलब कौन डिवाइड हो रहा है इन सातों इसमें से? Who is getting divided?
Because of which we are seeing this अपना colour, blue colour, right? It must be the blue colour and उसी की वजह से अपने को पूरा आकाश ब्लू दिख रहा है। इस फेनोमेनन का नाम क्या है डिवाइडेशन का? इसको बोलते हैं स्कैटरिंग। स्कैटरिंग, तुमने ये वर्ड सुना है, तितर बित्तर होना, like you know like just run away. जैसे कि देखो कभी कभार कैसा ना, अगर सपोज चोर सपोज है, बहुत सारा चोरों का ग्रुप है, सपोज पांच छह लोग खड़े हैं, पुलिस आ गई तो कैसे भागते हो तितर बित्तर, वैसा है वो। मतलब जो लाइट है वो क्या हो रही है, स्कैटर हो रही है। तो फिर फिर मुझे एक चीज बताओ, आ, मैं ऐसा बोल सकता हूं कि हमारे एटमॉस्फेयर में पार्टिकल का साइज कुछ ऐसा है कि जो ब्लू को स्कैटर कर रहा है सिर्फ। अपने पार्टिकल की साइज कुछ इस तरह है कि सिर्फ वो एक ही कलर को स्कैटर कर रहा है। अब तुम बताओ, आ, अगर अगर मुझे रेड को स्कैटर करना है, मान लो मुझे पूरा जो बादल मतलब पूरा जो अपना स्काई है वो लाल बनाना है, तो मैं पार्टिकल का साइज को बढ़ाऊंगा कि कम होगा, क्या लगता है? ज्यादा पार्टिकल साइज के लिए, ज्यादा अगर तुम्हारा वेवलेंथ है तो पार्टिकल साइज ज्यादा चाहिए। रेड का बताओ वेवलेंथ कैसा रहता है? ज्यादा, तो पार्टिकल साइज भी कैसा लगेगा? ज्यादा। पार्टिकल साइज भी कैसा लगेगा? लार्ज। मतलब अगर हम लोग लार्ज कर दिए तो हम लोग येलो, ऑरेंज, रेड ये भी देख सकते हैं क्या आकाश अपना? यस यू कैन। और हम लोग नीचे भी जा सकते हैं क्या? Yes you can go with indigo and violet also. अगर आप पार्टिकल साइज को क्या करो, कम करो तो। मतलब both situations are possible, large also and small also. Okay, so let us revise this, let us revise this and फिर आपके डाउट लेते हैं। टॉपिक क्या है? स्कैटरिंग। क्या होता है scattering? Basically dividing of light, scatter होना मतलब लाइट डिवाइड होना, इन शॉर्ट लाइट डिवाइड होना। कौन करता है divide? Particles in the atmosphere, particles in atmosphere. अगर अगर छोटे वेवलेंथ का ये है, लाइट है, तो आपको साइज कैसा चाहिए पार्टिकल का? पार्टिकल साइज स्मॉल ही चाहिए। पार्टिकल साइज कैसा चाहिए? स्मॉल ही चाहिए अगर आपका वेवलेंथ कम है जिसको आपको स्कैटर कराना है। अगर हाई वेवलेंथ का लाइट है तो पार्टिकल साइज भी ज्यादा चाहिए। पार्टिकल साइज भी कैसी चाहिए? लार्ज चाहिए। And what about our our atmosphere? अपने पार्टिकल की साइज ऐसी है एटमॉस्फेयर की कि वो सिर्फ किसको स्कैटर करता है? सिर्फ ब्लू कलर को। अब वो साइज को हम लोग चेंज कर सकते हैं क्या? ऑब्वियसली नॉट, हम लोग चेंज नहीं कर सकते फिलहाल के लिए एटलीस्ट। अपने पास ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है कि we can let's say go for changing all the particles of the atmosphere all around the earth. तो अपना ब्लू कलर तब तक रहेगा जब तक ये पार्टिकल की साइज है। अगर बढ़ गया तो रेड में हो जाएगा, कम हो गया तो वायलेट में चला जाएगा। तो मतलब इन शॉर्ट स्काई का कलर किसकी वजह से है? स्कैटरिंग ऑफ लाइट की वजह से। Scattering of light.
चलिए इसके ऊपर कुछ क्वेश्चन पूछ लेते हैं, डाउट्स अगर है तो। चलिए, सो आपके पास लेट्स से कुछ क्वेश्चन अभी सॉल्व करेंगे हम लोग, ठीक है। आपके पास कुछ ऑब्वियसली भी समय दिया जाएगा टू आंसर द क्वेश्चन, और आपको अगर नहीं आता है तो then, uh, I will solve it, ठीक है। चलिए, so, uh, a person can not see distinctly objects के beyond 2 metre, this defect can be corrected by using a lens of power. Okay, तो कौन सा लेंस इस्तेमाल करेंगे ये पर्टिकुलर सिचुएशन में? If a person can not see the distinct objects के बियॉन्ड 2 मीटर, 2 मीटर के आगे का देख नहीं पा रहा है, ठीक है, पर्सन, तो क्वेश्चन ये है कि फिर वो, uh, let's say how he can deal with it, what kind of lens should he use. तो मैं मेरा समय इसमें ये कर लेता हूँ, सपोज क्लॉक में आपको क्या करना है, सिर्फ 1 मिनट होगा, आपको 1 मिनट के अंदर आंसर करना है, फाइन। चलिए शुरू कर सकते हैं फिर, कैन वी स्टार्ट? बोलिए। Okay, so let us start, uh, in that sense. 1 minute होगा आपके पास, 1 मिनट के अंदर आंसर करना है, ठीक है। चलिए आपका 1 मिनट शुरू हो चुका है, जल्दी आंसर कीजिए इस क्वेश्चन का, ट्राई कीजिए, अगर नहीं आता है तो आई विल एक्सप्लेन ऑब्वियसली। आपका 1 मिनट जल्दी खत्म हो रहा है, फास्ट आंसर कीजिए। ओके, आपका समय खत्म हो चुका है। देखो, अ, ये पर्सन का प्रॉब्लम क्या है कि उसका जो ये है, अ, क्या बोलते हैं, लेंस है उसका, सो आपको खाली लेंस फाइंड आउट करना है, राइट। अब उन्होंने जो बोला है वो ऑब्जेक्ट 2 मीटर के, अ, आगे का नहीं देख पा रहा है वो, मतलब उसको कोई ऐसी कंडीशन है, the, the condition he suffering from is myopia. 2 metre के आगे का नहीं दिख रहा है पिया, मतलब, अ, कंडीशन कैसी होगी, मायोपिया, मतलब उसको पास का तो दिख रहा है, दूर का नहीं दिख रहा है, ठीक है, दैट्स द इशू। सो ठीक है ना, that can be done, let's say this problem can be solve, very simple. आपको क्या करना है, अ, इसका फिर ये अगर मायोपिया है तो लेंस कौन सा इस्तेमाल करेंगे, obviously we have to use concave.
कॉन्केव लेंस का इस्तेमाल करना पड़ेगा। अब कॉन्केव लेंस का फोकल लेंथ कैसा रहता है? नेगेटिव, मतलब इसमें से सिर्फ नेगेटिव ऑप्शंस काम करेंगे, इधर दिस और इधर दिस, ये तो काम नहीं करेगा क्योंकि अपने को कॉन्केव लेंस चाहिए, correct. Now for that purpose, uh, हम लोग उसको इस पे से निकाल सकते हैं, 2 मीटर पे से। पावर इज इक्वल टू हमको कितने का चाहिए, दैट से, uh, ये निकालना है ना, उसका पावर कितना है, तो that would be 1 by focal length. अभी फोकल लेंथ कितना है तुम्हारा, 2, so 1 by 2 is how much, 0.5। Okay, so the answer is 0.5 D. हो गया, फिर इतना ही है, yes, so that would be 0.5 D. लेकिन main question, uh, it should be plus और माइनस, ऑब्वियसली रिक्वायर कॉन्केव, तो आंसर कैसा होना चाहिए, माइनस में, so that should be minus point five D. ये माइनस में लेना पड़ेगा तभी जाके माइनस में आएगा, सही है। Okay, so the answer should obviously be minus point five D. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। आपके पास एक मिनट है, एक मिनट के अंदर इस क्वेश्चन का आंसर कर देना है। Just have to answer in let's say within 1 minute, एक मिनट के अंदर आंसर करना है। आपका समय खत्म हो रहा है, जल्दी से आंसर करना। ओके, आपका समय खत्म हो चुका है। Let us see the answer for this question. A student sitting on the last bench can read the letters written on the blackboard. ठीक है, ब्लैक बोर्ड के ऊपर का वो पढ़ पा रहा है, right, but is not able to read the letters written in his text book. आपने जो बुक में लिखा है वो नहीं देख पा रहा है, मतलब पास का नहीं देख पा रहा है, लेकिन दूर का दिख रहा है। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? पहला statement is the near point of his eyes has receded away, the near point of his eyes has come closer to him, the far point of his eyes has come closer to him, the far point his eyes has receded away. देखो उसको कहाँ का नहीं दिख रहा है, पास का नहीं दिख रहा है। ओके, तो फार पॉइंट में इशू तो है ही नहीं उसके, फार पॉइंट में उसके इशू है ही नहीं, बिकॉज उसको कहाँ का दिख रहा है, सपोज लेट से सिर्फ पास का दिख रहा है, तो प-, मतलब पास का नहीं दिख रहा है, तो पास वाले में इशू है, राइट। अब रिसीडेड अवे मतलब दूर चला गया या फिर क्लोज आ गया। अब देखो क्लोज आना तो अच्छी बात है, मतलब तुमको एकदम कम डिस्टेंस पे भी पढ़, लेट्स से आप पढ़ सकते हो, तो ये तो एक्चुअली वेलकम स्टेप है, तो ये तो नहीं चाहिए। तो उसका प्रॉब्लम क्या होगा, the near point of edge has receded away, मतलब उसका पहला 25 सेंटीमीटर था वो, now it has increased beyond 25 centimetre.
Right. So that is the answer. चलिए अब इसका आंसर बताना है आपको, ठीक है। तो आपके पास, अ, कुछ फिगर्स हैं। A prism ABC is base is placed at different orientation. A narrow beam of white light is passed. In which of the following cases after dispersion the third color from the top corresponds to the color of the sky? तो इसमें से बताना है कौन सा केस में, मतलब ये आपका फर्स्ट केस है, ये आपका सेकंड केस है और ये आपका थर्ड केस है। आपको ये बताना है कि इसमें से कौन से कंडीशन में ऊपर से जो भी कलर मिलेगा डिस्पर्शन के बाद वो ऊपर से तीसरा कलर नीला होगा। तो चलिए समय शुरू कर रहे हैं, ठीक से बताएँ। आपका समय तो शुरू हो चुका है, तो कृपया कर जल्दी से आंसर दें। ओके, आपका समय ख़त्म हो चुका है। चलिए सो देख लेते हैं भाई, अ, इसमें से कौन सा आंसर होगा। देखो ऊपर से अगर तीसरा कलर कौन सा चाहिए बोल रहे हैं, अ, स्काई के जैसा। स्काई का कलर क्या है? ब्लू। अभी जनरल, अ, ये कैसा आता है, ऊपर से नीचे तक कलर कैसा आता है प्रिज्म में, तो विबग्योर के फॉर्म में आता है, करेक्ट। जो ऊपर से नीचे तक आता है तो विबग्योर के फॉर्म में आता है। अब प्रॉब्लम ये है कि तीसरा कलर मतलब येलो आता है, अगर ऊपर से हम लोग देख रहे हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड, हमको थर्ड कलर कौन सा चाहिए? ब्लू चाहिए। ओके, सो ये रहा हमारा थर्ड। अब प्रॉब्लम ये है ये दूसरी तरफ से उल्टा, मतलब तीसरा नंबर आता है इसका blue. Okay, so we need a such a figure कि जिसके अंदर हमारा क्या हो, उल्टा आए, मतलब you know the, the pointer should be let's say उल्टा। अब इसके लिए सपोज जो हम लोग ये कर सकते हैं, हम्म, सपोज जो फिगर ड्रॉ कर सकते हैं, it would be something like this, like, uh, हमको उल्टा टाइप में चाहिए, राइट, शेप सही है। ओके, तो यहाँ पे कंडीशन देख लो, ये, uh, सेकंड वाला, सेकंड वाला कंडीशन देख लो। अगर suppose B C is your base, ठीक है, बी सी बॉटम पे, तो इमरजेंट कैसा होगा, लेट्स से आपका, uh, वॉलेट दिखेगा, करेक्ट। मतलब like in the case of, uh, ये आपका जो पहले सेकंड फिगर है ये वाला, This one, this one, this one. तो ये वाला जो फिगर है आपका, तो वो वाला काम करेगा, करेक्ट। ओके, ऊपर के नंबर्स बराबर नहीं है ऑप्शन के हिसाब से, नीचे टू है लिखा हुआ। ओके, तो ये फिगर में होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे उल्टा रखा गया है प्रिज्म। तो जो भी कलर निकलेंगे, तो सबसे पहला कौन सा निकलेगा? वॉयलेट, फिर इंडिगो, फिर ब्लू, फिर ग्रीन, फिर येलो, फिर ऑरेंज एंड फिर रेड। हमको वैसे भी तीसरा नंबर किसका चाहिए था? ब्लू का, तो हमको वही मिला, correct. So the answer is first, second, third, right. तो ये रहेगा ऑप्शन फिर, तो two is the answer, B. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। At noon the sun appears white as, तो नून को सन ये क्यों दिखता है, वाइट क्यों दिखता है? Light is least scattered, all the colours of the white light are scattered away, blue colour is scattered the most, red colour is scattered the most. तो आपके पास एक मिनट है, एक मिनट के अंदर आंसर करना है, ठीक है। चलिए आपका समय शुरू हो चुका है ऑलरेडी, जल्दी बताएँ। ओके, आपका एक मिनट खत्म हो रहा है, जल्दी से आंसर कीजिए। ओके, आपका समय खत्म हो चुका है। Let us see the answer for this question. Moon, let's say noon के वक्त सन वाइट क्यों अपीयर करता है, right? It's, it's appearing white. तो देखो कैसा रहता है कि लाइट इज लीस्ट स्कैटर्ड ऐसा बोल रहा है, नहीं, दैट इज नॉट पॉसिबल। क्योंकि कैसा है ना, दोपहर के कंडीशन के वक्त सपोज लेट से आप अगर ऐसे खड़े हो और अगर दोपहर की कंडीशन है, ये मान लो ऊपर का एटमॉस्फेयर है, ऊपर सन है सपोज, ये रहा सन सपोज, तो इशू क्या है कि द डिस्टेंस की जो उसको ट्रैवल करना पड़ता है in this case is very, uh, let's say minimum. कैसे? देखो यहाँ तक आता है वो, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कैसा है, बहुत ही कम है, वेरी लो, बहुत ही कम डिस्टेंस है। सो बिकॉज ऑफ दैट, uh, सपोज, uh, उसका ज़्यादा कुछ लेट्स से ये प्रॉब्लम होता ही नहीं है। Now in this case, uh, suppose हमको खाली इतना जानना है कि लाइक व्हाट विल हैपन। तो स्काई कैसा दिखता है, सपोज uh, विल अपीयर एकदम से, uh, थोड़ा बहुत नून की अगर आप लोग बात कर रहे हैं तो द कंडीशन वुड बी कि लेट्स से पूरा स्कैटरिंग लेट्स से वहाँ पे हो ही नहीं रहा, राइट, ज़्यादा, बिकॉज ज़्यादा एटमॉस्फेयर में ये नहीं हो रहा है, क्या बोल सकते हैं, वहाँ पे डिस्टेंस ज़्यादा नहीं है, तो पूरा ब्लू दिखेगा, करेक्ट, एंड बाकी के फिर ऑप्शंस पूरे चले जाएंगे। सो यहाँ पर condition is very simple, it happens because of what, it back happens because of कि उसको बहुत ही कम डिस्टेंस तक एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर में से जाना पड़ रहा है, तो that is the reason behind the noon appears, let's say sun जो है वो वाइट अपीयर करता है। Which of the following phenomenon of light are involved in the formation of rainbow? Rainbow की फॉर्मेशन में इसमें से कौन सा चीज़ रिस्पॉन्सिबल है? तो reflection, refraction, dispersion, refraction, dispersion, total internal reflection, refraction, dispersion, internal reflection, dispersion, scattering, total internal reflection. चलिए आपका एक मिनट शुरू हो चुका है, जल्दी से आंसर कीजिए फॉर दिस क्वेश्चन। आपके पास एक मिनट है, एक मिनट के अंदर आंसर करना है, थोड़ा सोच समझ के आंसर बताना है, ठीक है। ओके, आपका समय खत्म हो चुका है। Let us see the answer for this question. देखो क्या बोल रहे हैं वो uh, इस क्वेश्चन में, which of the following phenomenon of light are involved in the formation of rainbow. ठीक है, रेनबो बनाने के लिए इसमें से कौन सा चीज़ का इस्तेमाल होता है? ओके, रिफ्रैक्शन तो पक्का लगेगा, तो देखो रिफ्रैक्शन देख लेते हैं, इसमें रिफ्रैक्शन है ही नहीं। सेकंड थिंग, डिस्पर्शन भी लगेगा, right, dispersion, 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 right. क्या हमको इंटरनल रिफ्लेक्शन भी लगेगा? हाँ, इंटरनल रिफ्लेक्शन लगेगा, लेकिन सिर्फ internal, not total internal reflection. तो that means C, C option would be good for this, right. तो इससे आपका रेनबो तैयार हो जाएगा। चलिए next question, twinkling of stars is due to the atmospheric what. ठीक है, ट्विंकलिंग क्यों होती है? तो ट्विंकलिंग बतानी है आपको, ट्विंकलिंग क्यों होती है। ठीक है, आपका एक मिनट शुरू हो रहा है, अब आंसर कीजिए कि ट्विंकलिंग क्यों होती है। आपको खाली इतना बताना है कि ट्विंकलिंग होती क्यों है।
आपका एक मिनट ऑलरेडी शुरू हो चुका है, आपके पास ऑप्शंस हैं, उसमें से ही बताना है, ऐसा भी नहीं है कि लेट्स से कुछ डिफिकल्ट इसमें से बताना है। All you have to do is give me the answer from these options itself. जल्दी से आंसर कीजिए। Super simple, right? Okay, आपका समय ख़त्म हो चुका है, जल्दी से आंसर कर लेते हैं इसका। So question is twinkling of stars क्यों होता है, राइट? तो twinkling of stars is happening because of what exactly? तो ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स के लिए what is responsible is, uh, dispersion of light by water droplets. नहीं, ये तो पहला ऑप्शन तो पक्का नहीं होगा, राइट? फर्स्ट ऑप्शन तो पक्का नहीं होगा, पानी के ड्रॉपलेट्स की वजह से तो बिल्कुल नहीं होता है। Reflect, refraction of light by different layers of varying refractive index, indices. हाँ, एटमॉस्फेयर में काफ़ी लेयर्स होते हैं, तो हर एक लेयर अलग-अलग टाइप से रिफ्रैक्शन करता है, बिकॉज ऑफ दैट आपको ट्विंकलिंग इफेक्ट मिलता है। स्कैटरिंग का कोई संबंध नहीं, इंटरनल रिफ्लेक्शन का भी नहीं। So answer would be B in this case, right? B रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। विद दैट सेड, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका एक मिनट शुरू होता है अब, जल्दी से आंसर करना है, ठीक है? मैं टाइम सेट कर देता हूँ, आप आंसर बता देना। Okay, so do let know the answer as quickly as possible. Okay, आपका एक मिनट खत्म हो रहा है, जल्दी से आंसर कीजिए। Okay, so your time is up. Let us see the answer for this question. The clear sky appears blue because, वो ब्लू क्यों दिखता है? तो blue light gets absorbed in the atmosphere, ultraviolet radiation are absorbed in the atmosphere, violet and blue lights get scattered more than the lights of all other colors by the atmosphere, light of all other colors is scattered more than the violet and the blue color lights of the atmosphere. Okay, तो क्लियर स्काई ब्लू क्यों दिखता है?
राइट। तो बहुत ही ईजी है। Blue light gets absorbed in the atmosphere, absorb होती तो दिखता ही नहीं। Ultraviolet radiation are absorbed in the atmosphere, ये भी गलत है। Violet and blue light get scattered more than the lights of all other colours by the atmosphere, ये सही है। Light of all other colours is scattered more than the violet and the blue colour lights of the atmosphere. तो आंसर क्या रहेगा? C, C would be the correct answer. चलिए next question, which of the following statements is correct regarding the propagation of light of different colours of white light in air. तो आपका समय शुरू हो रहा है अब, आपके पास एक मिनट है, एक मिनट के अंदर आंसर कर देना है, ठीक है। चलिए जल्दी से आंसर कीजिए फॉर दिस। आपके पास सिर्फ एक मिनट है, एक मिनट के अंदर आंसर कर देना है। ओके, आपका समय खत्म हो चुका है। Let us discuss the answer for this question. Which of the following statements is correct regarding the propagation of light of different colors of white light in air? Air के अंदर का तो it's quite simple, right? हमको खाली बताना है कि एयर के अंदर का suppose let's say which of the following statements is correct. Uh, red light moves fastest, ठीक है, आपको ये पूछ रहे हैं regarding the propagation of light of different colors of white light in air. Uh, air के अंदर का red light moves the fastest, ये बराबर है, रेड लाइट फास्ट मूव करती है, लेकिन एयर का पूछ रहे हैं, एयर में सबकी स्पीड सेम होती है। Blue light moves fastest than green light, ये भी गलत है। As I told you every colour will have the same speed. All the colours of the white light move with the same speed, हाँ सही है, एयर के अंदर सबका स्पीड सेम होता है। Yellow light moves with the mean speed as that of the red and the violet light. Mean का क्या संबंध है, एवरेज थोड़ी होगा। सो आंसर इज सी। चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, एक मिनट है आपके पास, आपको एक मिनट के अंदर आंसर करना है इस क्वेश्चन का। फाइन, चलिए आंसर कीजिए।
आपका समय शुरू हो चुका है, जल्दी से आंसर कीजिए। ओके, आपका समय खत्म हो चुका है। Let us see the answer for this question. तो क्वेश्चन का आंसर क्या है पहले वो देख लेते हैं। The danger signal installed the top of the tall buildings are red in color. Okay, red रहते हैं। Uh, this can, these can be easily seen from a distance because among all the colors, red light के पास ऐसा क्या है कि जिसकी वजह से हम लोग उसको यूज़ करते हुए इस टाइप में। तो it's a very simple one. Uh, is scattered the most likely by smoke और fog. Red light को, uh, scatter करना इतना आसान नहीं है। Is scattered the least, हाँ ये बराबर है, सबसे कम स्कैटरिंग होती है इसलिए तो उसको यूज़ करते हैं बिल्डिंग के ऊपर danger signal. Is absorb, uh, is let's say absorb the most by smoke और फोग, ये तो गलत है। मोस्ट फास्टेस्ट इन एयर, ठीक है, एयर के अंदर सब, सभी कलर का स्पीड सेम रहता है। So the main answer is it's not scattered away by many of the suppose let us say, uh, particles वगैरह, इसको स्कैटर नहीं कर पाता है, दैट्स द रीजन। चलिए, तो आपका एक मिनट शुरू हो रहा है फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर कीजिए, ट्राई कीजिए। नहीं आता है तो ऑब्वियसली आई विल एक्सप्लेन, लेकिन तब तक पहले ट्राई कर लो। आपका समय ऑलरेडी शुरू हो चुका है, जल्दी से आंसर कीजिए। ओके, आपका समय खत्म हो चुका है। चलिए आंसर कर लेते हैं इस क्वेश्चन का। तो क्वेश्चन एक्चुअली बहुत सिंपल था, all we have to do was, uh, let's say थोड़ा सा बताना था कि भाई लॉजिक क्या है इसके पीछे।
Which of the following phenomenon contributes significantly to the reddish appearance of the sun? तो reddish appearance of sun के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? देखो वो तो जनरली कब की कंडीशन होती है, सनराइज एंड सनसेट की, करेक्ट। तो यहाँ पर सपोज एक लेयर होता है आपका एटमॉस्फेयर का, तो ड्यूरिंग सच सिचुएशन यहाँ पर सपोज आपका सूरज क्या है ना, रेड दिखता है, करेक्ट। ओके, तो ये पूरा आ जाता है इन दिस केस ऐसा, एंड डिस्टेंस काफ़ी कवर करना पड़ता है in this case. Sunset also, ये तो सनराइज़ की बात है, सनसेट के वक्त भी सेम uh, कंडीशन होती है, मतलब लाइक ज़्यादा ही डिस्टेंस को ट्रैवल करना पड़ता है ना। बिकॉज ऑफ दैट जो सो आपको जो सनराइज सनसेट पे कलर दिखता है वो इसकी वजह से। तो डिस्पर्शन ऑफ लाइट की वजह से नहीं होता, सात कलरों में डिवाइड नहीं होता वो। Scattering of light, scattering of light suppose let's say is the basic reason for this. Total internal reflection बिल्कुल नहीं, reflection of light from earth ये भी नहीं। सो आंसर इज स्कैटरिंग की वजह से होता है, ठीक है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका एक मिनट शुरू हो रहा है। अब क्वेश्चन पढ़ देता हूँ मैं आपके लिए। So it is the bluish colour of the water in deep sea is due to, तो वो जो डीप सी में ब्लू कलर रहता है वो किसकी वजह से रहता है, ठीक है। All your to answer is why it is blue in colour. Okay, चलिए तो शुरू कर लेते हैं। आपका एक मिनट शुरू हो चुका है, जल्दी से आंसर कीजिए। Okay, so please answer properly. Okay, सोच समझ के बताना, नो मिस्टेक्स, जल्दी से आंसर कीजिए। ओके, आपका समय ख़त्म हो चुका है। Let us see the answer for this question. काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, let's say in terms of our topic, it's really interesting. तो उसका आंसर हम लोग देख लेते हैं कि वाई सो, ऐसा आंसर क्यों है। So let's talk about that. Now with that point said, let us talk about हमारा नेक्स्ट वाला जो चीज़ है वो, and that is going to be This question, the bluish colour of water in deep sea is due to. तो ब्लूइश कलर क्यों रहता है? आपको मैं ठीक से बता दूं, वाटर इज कलरलेस होता है। पानी का कलर कैसा रहता है? टोटली कलरलेस। वो अपीयर इसलिए करता है बिकॉज, uh, जो भी ऑब्जेक्ट उसके ऊपर रिफ्लेक्ट कर रहा है उसकी वजह से। So the answer would be B, reflection of sky in water, उसकी वजह से दिखता है, बाकी कुछ नहीं, राइट। चलिए, so this was the answer for this particular question. Next question देख लेते हैं, uh, पढ़ देता हूँ पहले। When light ray enters the eye, most of the refraction occurs at the. Refraction सबसे ज़्यादा किधर होता है? जब लाइट, uh, आंखों के अंदर घुसती है तो सबसे ज़्यादा रिफ्रैक्शन कहाँ होती है? तो crystalline lens, outer surface of the cornea, iris, pupil. चलिए, आपके पास, uh, एक मिनट है, एक मिनट के अंदर आंसर करना है। आपको अगर नहीं आता है तो then I will be helping out obviously, लेकिन तब तक पहले ट्राई करना है। ओके, आपका समय ख़त्म हो चुका है। चलिए आंसर देख लेते हैं। Uh, when light ray enters the eye, most of the refraction occurs at the. Okay, refraction कहाँ ऑकर करता है? तो let us see the answer for this question. देखो, जब भी लाइट रे एंटर करती है तो रिफ्रैक्शन कहाँ होती है? क्रिस्टलाइन लेंस पे? बिल्कुल नहीं। Outer surface of the cornea, हाँ आउटर सरफेस के कॉर्निया पे ही एक्चुअली रिफ्रैक्शन होती है स्टार्टिंग में सबसे। आयरिस तो अंदर है, प्यूपिल भी अंदर है आंखों के। The answer is outer surface of the cornea is responsible for this thing, right. चलिए देन नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Unacademy के प्लस एंड आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन मैं तुमको दे देता हूँ। देखो, बेसिक प्लान, अ, ये जो है हमारा वो प्लस कोर्स है जिसको हम लोग बोलते हैं। तो इसके अंदर आपको इंडिया के बेस्ट एजुकेटर पढ़ाएंगे, इंटरैक्टिव लाइव क्लासेस होंगे इसके अंदर, live test series and quizzes भी होंगे, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेस एंड पीडीएफ्स मिलेंगे आपको। लाइव टेस्ट में कैसा है, आपके परफॉर्मेंस चेकिंग में आपको मदद होगी। इंटरैक्टिव लाइव क्लासेस मतलब हमारे पास ऑडियो फीचर भी है, इसके अंदर आप टीचर के साथ इंटरैक्ट कर सकते हैं directly. Raise a hand feature बोलते हैं हम लोग उसको। इसका मतलब ये है कि आप स्टूडेंट डायरेक्टली टीचर से बात कर सकता है। तो दैट इज अनदर फीचर की जो हमने दिया है। तो प्लस बहुत ही इंटरैक्टिव लाइव क्लासेस होती हैं, ऐसे मोनोटोनस क्लासेस नहीं होती हैं।
आइकॉनिक कोर्सेज, अब आइकॉनिक कोर्सेज क्या है? आइकॉनिक प्लस का एडवांस्ड वर्जन है। So it is your, you can take your CBSE preparation to the next level with personal mentor. तो आपको इसके अंदर एक मेंटर असाइन किया जाता है, this is something new. Plus के सभी फीचर आपको मिलेंगे, लेकिन इसके कुछ खुद के एक्स्ट्रा फीचर्स हैं, जैसे कि आपको एक पर्सनल मेंटर असाइन किया जाता है, लाइव डाउट सोल्यूशन होता है, मतलब लाइव लेक्चर में सपोज से आप एक लाइव सेशन कुछ होंगे, उसके अंदर आप डायरेक्टली डाउट पूछ सकते हैं, आपको उसका आंसर मिल जाएगा। उसके बाद parent connect program, parent connect program में आपके पेरेंट आपके मेंटर के साथ बात कर सकते हैं, अगर उनके, उनको सपोज से कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करनी है, आपके रिगार्डिंग कुछ परफॉर्मेंस पूछनी है या फिर कुछ और इंप्रूवमेंट करवाना है, तो they can talk with the mentor. And second thing is last, study planner, आपको इसमें स्टडी प्लानर भी दिया जाता है। तो इतने सारे फीचर्स हैं आइकॉनिक के। सो, उनके जो रेट्स हैं वो एक बार रेट्स देख लो। CBSE, uh, देखो रेट्स कैसे हैं, यहाँ पर चार हिस्सों में डिवाइडेड है। तो ये नाइन्थ के लिए है और ये टेंथ के लिए। ये जो रेट्स हैं वो प्लस के हैं, ये जो रेट्स हैं वो आइकॉनिक के हैं, प्लस आइकॉनिक। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अलग-अलग रेट्स हैं, राइट। तो अगर आप टेंथ स्टैंडर्ड में हैं तो आपका रेट होगा एक साल की अगर आप बात कर रहे हो पंद्रह हज़ार, या फिर suppose let's say twenty eight thousand for iconic courses. ये प्लस का रेट है, ये आइकॉनिक का रेट है। Next thing is twelve months for this thing आपके नाइन्थ uh, स्टैंडर्ड के लिए, तो पंद्रह हज़ार रेट होगा, twenty eight thousand for iconic subscription. इन दोनों के ऊपर टेन परसेंट डिस्काउंट मिल सकता है। कैसे लेना है, कैसे अवेल करना है, आपको क्या करना है, देखो इधर पेमेंट का बटन आएगा, उसके बाजू में कोड का बटन आएगा, यहाँ पर वो कोड को टैप करना है और वहां पे कोड क्या लिखना है, A S live ten, A S live ten लिख देना है। और जैसे आप ओके कर दोगे तो आपके ऊपर के जो प्राइसेस है वो दस परसेंट से कम हो जाएंगे, ठीक है, इमीडिएटली कम हो जाती है। ये पहला स्टेप, आप पहले कोड लिखो, that is A S live ten, Ajinkya Solunke L I V E one zero, no spaces, हाँ कुछ स्पेस नहीं देना, कंटिन्यूएशन में लिखना है। उसके बाद आप प्लान सेलेक्ट कर लो, मान लो ये ले लिया आपने, फिर थर्ड वाला मतलब बटन को दबा दो, बस दैट्स इट। तो पहले कोड लिखना है A S live ten, ten percent discount मिल जाएगा, इमीडिएटली प्राइसेस कम हो जाएंगे आपकी। दू-, दूसरा प्लान सेलेक्ट कर लो अपना और फिर आप पेमेंट के बटन को टैप कर लो, बस हो गया, पेमेंट हो जाएगा आपका, राइट। इतना ही करना है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। तो please do apply for the plus और आइकॉनिक, डिपेंडिंग ऑन आपका कैसा, आपको कौन से फीचर अच्छे लग रहे हैं, which what do you want. मैंने तो सब कुछ आपको बता दिया है कि प्लस के फीचर्स क्या हैं, आइकॉनिक के क्या हैं। तो डिपेंडिंग ऑन योर रिक्वायरमेंट आप दोनों में से एक सेलेक्ट करवा सकते हैं। Either you can go for plus which is a basic plan to get you started, and iconic subscription which can help you to take your CBSE preparation to the next level with personal mentor, right. तो दोनों में से सेलेक्ट करके जल्दी से अप्लाई कर दो, आपके पढ़ाई में काफ़ी मदद होगी।
ये नए दो ऑफर सुन लो। ऑफर्स हैं, let's say offered for both iconic and plus subscribers. Offer valid only till 16th July and exciting mega offers for CBSE classes 6 to 12 तक। ऑफर्स कुछ इस तरह हैं कि अगर आप 12, 15, 18 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लगाते हो तो आपको फ्री सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा CBSE का 2 महीने का, 24, 36, 48 मंथ्स के लिए फोर, 4 महीने का एंड 60, 72, 84 मंथ्स के लिए 6 महीने का, अ, 6 महीने का CBSE का सब्सक्रिप्शन फ्री मिल जाएगा आपको। क्रिएटिव कॉर्नर अगर आप 12, 15, 18 की बात करते हो तो 2 महीने का फ्री, 24, 36, 48 तो 4 मंथ्स का फ्री एंड 60, 72 एंड 84 मंथ्स का अगर आप सब्सक्रिप्शन लगाते हो तो आपको 6 मंथ्स का क्रिएटिव कॉर्नर सब्सक्रिप्शन फ्री में मिल जाएगा। तो flat 10% discount on purchasing plus subscription for all duration, 10% का डिस्काउंट सभी के ऊपर अवेलेबल है। उसके लिए आपको खाली यूज करना है the code ASLIVE10। Okay. Unacademy की तरफ से बहुत सारे स्कॉलरशिप एग्जाम लिए जाते हैं, उसमें का एक one of the most important exams जो हमारी तरफ से लिया जाता है वो है कॉम्बैट एग्जाम। तो Unacademy combat exam scholarship test है ये एक प्रकार की, आपके, अ, let's say जन आपका नॉलेज टैलेंट को सपोज, अ, एडमायर करने के लिए हमारी तरफ से एक छोटी सी कोशिश है। हम लोग इसके अंदर स्कॉलरशिप्स देते हैं। Scholarships, uh, that would be let's say, uh, एक पूल है 1 करोड़ का ऑलमोस्ट, उसमें से हम लोग स्कॉलरशिप देते हैं। This is for 9th and 10th both, 9th and 10th दोनों के लिए है। आपको खाली इतना करना है कि 18 जुलाई को, सपोज आने वाले 18 जुलाई को सुबह 11 बजे ये एग्जाम होगी, वो एग्जाम दे देना है। इसमें क्वेश्चन कितने आएंगे? 30 क्वेश्चन होंगे, आ, सभी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, मतलब आपको डिस्क्रिप्टिव कुछ लिखना नहीं है, सिर्फ ऑप्शन को चूज कर देना है। और कितना टाइम रहेगा आपके पास सॉल्व करने के लिए? 45 मिनट्स से। देखो 30 क्वेश्चन है, मतलब ऑलमोस्ट 1 मिनट से ज़्यादा ही आपको समय मिल रहा है टू सॉल्व वन क्वेश्चन। एंड ऊपर से ये फ्री लाइव टेस्ट है एंड्रॉयड मोबाइल के ऊपर, and, uh, test in Hindi and English, ये दोनों में कंडक्ट की जाती है, हिंदी ऑल्सो इंग्लिश ऑल्सो। तो इट मैटर नहीं करता है कि आप सपोज हिंदी मीडियम को बिलोंग करते हैं फिर इंग्लिश मीडियम को, आप फिर भी ये टेस्ट दे सकते हैं। और स्कॉलरशिप्स वर्थ रुपीज़ कितना? 1 करोड़। तो डेट याद रखें, this is for 9th and 10th both, and ये एग्जाम होगी 18 जुलाई सुबह 11 बजे। स्कॉलरशिप टेस्ट जरूर दे, ठीक है, कॉम्बैट, ताकि आपको बढ़िया बढ़िया प्राइज मिले, स्कॉलरशिप मिले हमारी तरफ से। So all you have to do is give this exam, ठीक है, 30 questions, 45 minutes, MCQ test. And, uh, इसके फीचर्स क्या हैं देखो, 2 crore worth of scholarships instead of 1 crore, 5000, uh, learners get chance to win scholarship instead of 1500 learners, 7 days validity of scholarship codes instead of 14 days. तो 14 डेज की जगह पे 7 दिन का वैलिडिटी होगा। तो इतने सारे फीचर्स हैं कॉम्बैट के, जरूर दे दो आने वाले संडे के एग्जाम को। तो एनरोल अभी कर लो, ठीक है, आज ही कर लो, अब भी कर लो ये वीडियो देखने के बाद, सो that आपका ये एग्जाम आप दे पाओ।
देखिए, आपको अगर 10% डिस्काउंट चाहिए कोई भी प्लस या फिर आइकॉनिक कोर्सेज पे, आपको खाली इस कोड का इस्तेमाल करना है। जब भी आप पेमेंट करें, all you have to do is use this code that is ASLIVE10, Ajinkya Solunke LIVE10। आप ये कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं पेमेंट करते वक्त, और भले ही आप कोई भी कोर्स को अप्लाई कर रहे हो, मतलब 6 टू 10, 11 12, सभी जितने भी कोर्सेस हैं Unacademy की तरफ से, सबके ऊपर आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा with the use of this code. तो ये कोड का इस्तेमाल करें ASLIVE10 और 10% डिस्काउंट ले आपके कोई भी कोर्स के ऊपर, ठीक है। ASLIVE10। Unacademy के एप्लीकेशन को आज ही डाउनलोड करें। आप गूगल प्ले से भी डाउनलोड कर सकते हैं, या, या फिर आपका अगर पास, आपके पास आईफोन है तो आप ऐप स्टोर पे से भी Unacademy के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। All you to do is go to Google Play if you are using Android, if you are using Apple, let's say iOS, आप मोबाइल यूज़ कर रहे हो एप्पल का, तो आप ऐप स्टोर पे जाके यू कैन डाउनलोड। अब इसके ऊपर अगर सब let's say if you want to see some features, आप टेस्ट करना चाहते, देखना चाहते कि किस प्रकार के कोर्सेस हैं, क्या है, तो वो जब आप लेट से इंस्टॉलेशन करोगे तो हो सकता है कि आपको कोड पूछे, so that you can access some features, so that you can see for yourself कि uh, कितना अच्छा एप्लीकेशन है, आपको कितना मदद कर सकता है पढ़ाई में। तो आप एक काम कर सकते हो, वहाँ पे you can use this code ASLIVE10 for unlock. Unlock के लिए मतलब जो भी फीचर्स हैं वो अनलॉक हो जाएंगे, लिमिटेड फीचर्स अवेलेबल होंगे, लेकिन फिर भी uh, आपको एक एटलीस्ट आइडिया आ जाएगा कि आपके ये सच में आपको हेल्प करेगा कि नहीं करेगा। So do use the code ASLIVE10 to unlock the features. Application को इंस्टॉल करें, अगर आपको कोड पूछता है तो आपको कोड वहां पे एंटर करना है ASLIVE10, Ajinkya Solunke LIVE10, ठीक है। So CBSE latest guidelines are live on Unacademy. हम जो एक नए गाइडलाइंस जो आए हैं CBSE के, तो CBSE के जो भी गाइडलाइंस है न्यू, मतलब जैसे उन्होंने बोला है कि दो एग्जाम्स लेना है टर्म वन टर्म टू के नाम से, तो हम लोगों ने उसके लिए काफ़ी तैयारी करके रखी है। So new batches are starting from 19 July for CBSE class 9th and 10th. Batches dedicated to term 1, सिर्फ टर्म 1 का सिलेबस हम लोग इसमें कंप्लीट करेंगे। Completely aligned with the new CBSE guidelines, जो भी CBSE ने गाइडलाइंस दी है उसके तहत ही ये बैचेस बनाई गई हैं। ऑल सब्जेक्ट्स इंक्लूडेड, सभी सब्जेक्ट इंक्लूड किए गए हैं। And Hindi and English mode of delivery, तो आपको इंग्लिश में भी बैचेस हैं, हिंदी में भी बैचेस हैं, जो भी आपको अच्छा लगता है उसमें से आप उन बैचेस को अटेंड कर सकते हैं। Term 1 examination approaching in 3 months, सिर्फ 3 महीने में आ रही है और कोई भी प्लेटफॉर्म इतने जल्दी सपोज आपको अपडेट नहीं देगा। Unacademy ये जो प्लेटफॉर्म है ये आपको जल्दी से जल्दी नए बैचेस दे रहा है, वो भी न्यू फॉर्मेट के हिसाब से। तो आप इसका मैक्सिमम फ़ायदा उठाओ। अभी तक आपने अगर प्लस को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको ये जो बेनिफिट्स हैं न्यू अपडेट्स के, आपको जल्दी से ये नो इसका फ़ायदा हो सके आपके पढ़ाई के अंदर।
ये कुछ नई बैचेस लॉन्च हुई है, उसके बारे में थोड़ा इन्फॉर्मेशन दे दूँ। क्लास टेंथ के लिए जो बैचेस लॉन्च हुई हैं वो है टारगेट 22 बैच फिफ्थ जुलाई से, और ये कब तक ख़त्म होगा कोर्स? थर्टीएथ नवंबर तक। और इसमें सिकंदर सर एसएसटी पढ़ा रहे हैं, कुणाल किशोर सर मैथ्स पढ़ा रहे हैं, शुभम झा साइंस पढ़ा रहे हैं, माल्या रस्तोगी let's say ma'am English पढ़ा रही हैं, अनुषा मैम हिंदी पढ़ा रही हैं। और क्लास नाइन्थ के लिए जो बैच है वही टारगेट 22 बैच, नाम सेम है लेकिन क्लास नाइन्थ के लिए। उसके अंदर हार्दिक सर एसएसटी पढ़ा रहे हैं, मैथ्स संतोष सर पढ़ा रहे हैं, साइंस सपना मैडम पढ़ा रही हैं, इंग्लिश प्रेक्षा मैडम पढ़ा रही हैं और हिंदी भावना मैडम पढ़ा रही हैं। तो ये डेट्स याद रखो, फिफ्थ जुलाई एंड थर्टीएथ नवंबर। उसके बाद आ, कुछ और दो बैचेस हैं। टारगेट 22 बैच जो फिफ्थ जुलाई से शुरू हुई है, थर्टीएथ नवंबर तक चलेगी ये। इसके अंदर मैथ्स गुजेती मैडम पढ़ा रही हैं, साइंस भावना मैडम पढ़ा रही हैं, एसएसटी हार्दिक सर पढ़ा रहे हैं, इंग्लिश पुनीता मैडम पढ़ा रही हैं एंड जो ये है हिंदी कोर्स है वो अनुषा मैडम पढ़ा रही हैं। उसके बाद नाइन्थ का जो बैच है उसके अंदर टारगेट 22 बैच एसएसटी सिकंदर सर पढ़ा रहे हैं, मैथ्स ब्रजेश सर पढ़ा रहे हैं, साइंस अक्षय सर पढ़ा रहे हैं, इंग्लिश प्रेक्षा मैडम पढ़ा रही हैं और हिंदी भावना मैडम पढ़ा रही हैं। सो ये बैचेस में ज़रूर एनरोल करें और हर मंडे एक नई बैच लॉन्च हो जाती है तो ज़रूर एनरोल करें ताकि आपका जो प्रिपरेशन है नाइन्थ एंड टेंथ का वो बहुत ही प्रॉपर तरीके से हो सके। तो ये न्यू बैचेस है और हर मंडे हम लोग एक नई बैच लॉन्च कर देते हैं, तो आपके प्रिपरेशन में काफ़ी मदद हो जाती है।